पाठ पाँच, कोई नहीं पराया। पाठ प्रवेश, कवि की दृष्टि में सभी अपने हैं, कोई पराया नहीं है। वह समस्त संसार को ही अपना घर समझता है। प्रस्तुत कविता में कवि ने मानवतावादी दृष्टिकोण को अभिव्यक्ति दी है। पाठ उद्देश्य, प्रेम का संदेश देना, मिलजुल कर रहने की प्रेरणा देना, मानवता का भाव जागृत करना, भेदभाव का विरोध करने के लिए प्रेरित करना। कोई नहीं पराया, मेरा घर सारा संसार है। मैं न बंधा हूँ देश काल की जंग लगी जंजीर में। मैं न खड़ा हूँ जाति पांति की ऊँची नीची भीड़ में। मेरा धर्म न कुछ स्याही शब्दों का सिर्फ़ गुलाम है। मैं सच सच कहता हूँ कि प्यार है तो घट घट में राम है। मुझको तुम न कहो मंदिर मस्जिद पर मैं सर टेक दूँ। मेरा तो आराध्य आदमी देवालय हर द्वार है। कोई नहीं पराया मेरा घर सारा संसार है। कहीं रहे कैसे भी मुझको प्यारा यह इंसान है। मुझको अपनी मानवता पर बहुत बहुत अभिमान है। अरे नहीं देवत्व, मुझे तो भाता है मनुजत्व ही। और छोड़कर प्यार नहीं, स्वीकार सकल अमरत्व भी। मुझे सुनाओ तुम न स्वर्ग सुख की सुकुमार कहानियाँ। मेरी धरती सौ सौ स्वर्गों से ज़्यादा सुकुमार है। कोई नहीं पराया, मेरा घर सारा संसार है। मैं सिखलाता हूँ कि जियो और जीने दो संसार को। जितना ज़्यादा बांट सको, तुम बांटो अपने प्यार को। हंसो इस तरह हंसे तुम्हारे साथ दलित यह धूल भी। चलो इस तरह कुचल न जाए पग से कोई शूल भी। सुख न तुम्हारा सुख केवल, जग का भी उसमें भाग है। फूल डाल के पीछे पहले उपवन का श्रृंगार है। कोई नहीं पराया, मेरा घर सारा संसार है। कवि गोपाल दास नीरज, कवि परिचय। गोपाल दास नीरज का जन्म 4 जनवरी 1925 को उत्तर प्रदेश के इटावा ज़िले के पुरावली गाँव में हुआ था। वे कवि सम्मेलन के मंचों पर अपनी विशेष शैली में काव्य वाचन करने के लिए जाते हैं। कवि सम्मेलनों में मिली अपार लोकप्रियता के कारण ही हिंदी फ़िल्म जगत ने उन्हें गीत लिखने के लिए आमंत्रित किया। लेखन कार्य के अतिरिक्त उन्होंने अध्यापन कार्य भी किया। शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में किए गए उनके कार्यों के लिए भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण से सम्मानित किया है।
उनकी प्रमुख रचनाएँ हैं दर्द दिया है, आसावरी, मुक्तके, विभावरी, नीरज की पाती, गीत भी अगीत भी, प्राण गीत, नदी किनारे, तुम्हारे लिए, नीरज की गीतिकाएँ आदि।